दोस्तों, Karan Johar का एक शो आता है koffee with karan. ये शो विवादों से भरा रहता है और इसमें जो भी सेलिब्रिटीज आते हैं, कोई ना कोई कंट्रोवर्शियल चीज इस शो के साथ खड़ी हो जाती है। हार्दिक पांड्या के साथ हमने देख ही लिया था कि क्या हुआ था। पहली बात, जिस शो में कॉफी की स्पेलिंग ही रॉन्ग हो, उस शो से और क्या उम्मीद की जा सकती है। हालांकि मुझे पता है कि ये जानबूझकर कॉफी की स्पेलिंग के से शुरू की गई है। क्यों की गई है भाई? ये लोग थोड़ा ज्योतिषी वगैरह के ऊपर बड़ा विचार विमर्श करते हैं और सबसे बड़ी बात कि के नाम से एकता कपूर भी बहुत कुछ इस्तेमाल करती है और यहाँ पर Karan Johar का शो है तो कॉफी की स्पेलिंग भी के से रख दी है, तो वो अलग-अलग बात है। लेकिन जिस शो की कॉफी की स्पेलिंग ही रॉन्ग हो तो कॉफी में तो जहर पड़ना ही है। तो जो भी इस शो में आया बदनाम ही हुआ है। हालांकि बॉलीवुड वाले इसमें बदनामी के लिए ही आते हैं। और इस शो में पूछा क्या जाता है कि बेडरूम सीक्रेट्स, कि भाई आपने बीवी के साथ क्या किया, बहन के साथ क्या किया, किसके किसके साथ अफेयर है, कहाँ कौन मुंह मार रहा है, यही सारी चीजें इसमें पूछी जाती है। तो Karan Johar ने ट्रिपल आर के जो दोनों स्टार हैं, Jr NTR और Ramcharan, इन दोनों को शो में बुलाने की बहुत कोशिश की, बहुत रिक्वेस्ट किया, लेकिन इन दोनों ने साफ-साफ इनकार कर दिया। क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि साउथ वाले अपने कल्चर को सबसे पहले आगे रखते हैं और किसी भी कंट्रोवर्सी में फंसते नहीं हैं, ना फंसना चाहते हैं। और इन्हें पता है कि अगर इस शो में हम गए तो ये Karan Johar तो बदनाम ही है, हमें भी बदनाम कर देगा और जो हमारा स्टारडम हमारे फैंस के बीच में है वो पूरी तरह से डाउन हो जाएगा। और कहीं ना कहीं हो सकता है कि भाई ये Karan Johar की एक चाल भी हो कि बॉलीवुड वा, वाले तो बदनाम है ही है, क्यों ना साउथ वालों को भी अपने शो में बुलाकर बदनाम किया जाए, ताकि जो जनता हिंदी भाषी ऑडियंस इनके गुण गा रही है, सब कुछ इनकी बड़ाई कर रही है, इनकी फिल्में देख रही है, तो क्यों ना अपने शो में बुलाकर इन साउथ के कलाकारों को भी बदनाम कर दिया जाए। क्योंकि अभी आपने एक पोस्टर देखा होगा, Karan Johar की एक फिल्म आ रही है, उसमें साउथ के ही एक कलाकार हैं, किस तरह से पीके फिल्म के पोस्टर की तरह उसका भी पोस्टर लगा दिया गया, जो देखने में बड़ा ही गंदा लग रहा है। तो यहाँ पर Jr NTR और Ramcharan ने बहुत ही समझदारी का काम किया है कि ऐसे वाहियात वल्गर शो में आने के लिए मना कर दिया है।